India grow कर रहा है 7.2 परसेंट के रेट से और इस ग्रोथ के पीछे बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है इंडियन बिजनेसेस एंड कॉरपोरेट्स को। India का एक बहुत बड़ा पॉपुलेशन चंक इन कॉरपोरेट्स में काम करता है। आप जो ये वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है आप भी एक कॉरपोरेट एम्प्लॉई हैं। मैं आज बात करना चाहता हूँ एक ऐसे इशू पे जिसमें कोई बात नहीं करता, सब चुप है इस बारे में, और वो है India में ग्रोइंग टॉक्सिक वर्क कल्चर के बारे में। आप शायद इस टर्म्स को सुने होंगे कि 24 घंटे व्हाट्सएप पे अवेलेबल रहना पड़ेगा, then no excuses, company comes first, personal life later. Indian work culture का एक टॉक्सिक टेंडेंसी है जो लॉन्ग आवर्स और हार्ड वर्क को ग्लोरीफाई करते हैं, और इसका नतीजा ये होता है कि employees बर्नआउट हो जाते हैं, एग्जॉस्टेड हो जाते हैं और नॉन प्रोडक्टिव भी हो जाते हैं। इंडियन वर्क कल्चर में बहुत सारे इश्यूज़ हैं, डिस्टर्बिंग इश्यूज़ हैं। पहला हो गया फेवरेटिज्म। सुपीरियर का जो फेवरेट है उसको पहले प्रमोशन मिलेगा, ना कि ऑन बेसिस ऑफ परफॉर्मेंस। दूसरा हो गया वीकेंड स्किप कराना। वीकेंड्स को काम कर रहे employees 20-25 दिन स्ट्रेट काम कर रहे हैं विदाउट एनी वीक ऑफ्स और हॉलीडेज। थर्ड इशू दिखता है गलत रिमार्क्स पास करना, ऑफिस पॉलिटिक्स, और सबसे जो ख़राब इशू इन सब में से है जो कभी-कभी बाहर भी आता है, दिखता भी है, that is sexual harassment. तो फिर एक क्वेश्चन आता है, अगर इतने प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट करते हैं अपने वर्क कल्चर में तो फिर कोई आवाज़ क्यों नहीं उठाता, प्रोटेस्ट क्यों नहीं होते, या फिर कोई अपने सोशल मीडिया पे इसका कोई कैंपेन नहीं देखते हैं, कोई कुछ बोल क्यों नहीं रहा है, सब चुप क्यों है? इसका आंसर बहुत ही सिंपल है, आप डिस्पोजेबल हैं, आप रिप्लेसेबल हैं। अगर आपने आज कोई कंप्लेन किया या आप गुस्से में आके जॉब छोड़ दिए, कंपनी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि India का पॉपुलेशन इतना ह्यूज है। अगर आप आज छोड़ दे रहे हैं जॉब, रिज़ाइन कर दे रहे हैं, अगले ही दिन हज़ारों एप्लीकेशंस आ जाएंगी कंपनी के पास आपको रिप्लेस करने के लिए। वही जॉब वो किसी और को दे देंगे और हो सकता है आपसे कम सैलरी में दे दे, और वो जो नया जिसको जॉब मिला है, जो बंदे को जॉब मिला है, वो आपसे कम सैलरी में काम कर ले। कोविड से पहले एटलीस्ट लॉन्ग आवर्स दिखता था कि एक एम्प्लॉय सुबह नौ बजे आ रहा है, रात को नौ, दस, ग्यारह, बारह बजे लॉग आउट कर रहा है, वो दिखता था। बट आफ्टर कोविड जब वर्क फ्रॉम होम हो गया और अभी जब वापस से हाइब्रिड बहुत सारे कंपनी कर रहे हैं कि वर्क फ्रॉम होम और ऑफिस दोनों मिक्स होगा, या किसी किसी का है कि ऑफिस जाके ही काम करना पड़ रहा है, कंपनीज यहाँ पे एक बहुत अच्छा सरप्राइजिंगली एक ट्विस्ट प्ले कर रही है, that is कि आपको जो वर्क फ्रॉम होम के टाइम पे जो सिस्टम आपके घर पे दिया गया था वो वापस नहीं ले रही है। क्यों? इसका रीज़न है क्योंकि अगर आप सुबह नौ बजे ऑफिस गए, ऑफिस में पूरा दिन छः सात बजे तक काम किए, अगर आपका वर्क पेंडिंग है वो बोल देते हैं आप घर पहुंच जाओ, घर जाके आपके पास तो सिस्टम है ही, आप काम कर लेना, वहाँ पे काम ख़त्म कर लीजिए। अभी एक नया टर्म भी कॉइन किया जाता है कॉर्पोरेट employees के लिए, जो कि बहुत ख़राब है, पर रियलिटी है that is corporate slaves क्योंकि उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो तो लॉन्ग आवर्स दे ही रहे हैं, उसके बाद late night emails work calls ये भी अटेंड करना पड़ेगा। जो उनके टारगेट्स है, वो अनअटेनेबल टारगेट्स होते हैं नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल अचीव करने का। ऐसा टारगेट क्यों दिया जाता है? ताकि वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं हो जाए, ज़्यादा उनको कंपनी को कुछ देना नहीं पड़े, क्योंकि अगर वो टारगेट्स पे टारगेट्स अचीव कर रहे हैं मंथ ऑन मंथ तो कंपनी भी लायबल हो जाती है उनको कुछ पर्क्स प्रोवाइड करने के लिए। पर अगर एम्प्लॉय टारगेट्स अचीव नहीं कर पा रहे तो वो कंपनी लायबल नहीं है और डिमांड भी नहीं कर सकता ना एम्प्लॉय क्योंकि उसका खुद का सेल्फ कॉन्फिडेंस इतना टूट चुका है कि वो टारगेट्स नहीं अचीव कर पा रहे हैं, उसका वेलबींग मेंटल स्टेट ठीक नहीं है स्लीप पैटर्न ठीक नहीं है, वो मेंटली भी एग्जॉस्टेड है फिजिकली भी एग्जॉस्टेड है। जापान में एक स्टडी हुआ था जहाँ पे एक रिसर्च हुआ था, उसमें पाया गया था कि अगर एम्प्लॉयज़ वीक में तीन दिन काम करते हैं या चार दिन काम करते हैं, वो फाइव टू सिक्स टाइम ज़्यादा प्रोडक्टिव होते हैं अगेंस्ट वो एम्प्लॉयज़ जो दिन वीक में पाँच से छः दिन काम करते हैं। पर अपने इंडियन जो लीडरशिप है कॉरपोरेट्स की या इंडियन कॉरपोरेट्स मान लीजिए मैनेजमेंट है, वो ये बात नहीं समझते। उनको चाहिए लॉन्ग आवर्स और हार्ड वर्क करते रहो, लॉन्ग आवर्स करते रहो। वहाँ से बाहर से आउटसोर्स ज़्यादा होता है काम India में, मतलब बाहर वाले आउटसोर्स करते हैं, इंडियन को काम मिलता है, प्रोजेक्ट मिलता है, तो कंपनी अपना प्रॉफिट देखती है। उनको एम्प्लॉय के वेलबींग से कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि उनको पता है एक एम्प्लॉय जाएगा कल हज़ार अप्लीकेशन आ जाएंगे, हज़ार एम्प्लॉय रेडी बैठे हैं काम करने के लिए। तो ऐसा तो नहीं है कि सब कॉर्पोरेट्स में काम करना छोड़ दे या कॉर्पोरेट्स बंद हो जाए, तो ये तो कोई सोल्यूशन नहीं है। तो सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन ये है कि लीडरशिप को, जो मैनेजमेंट है, उनको पहले समझना पड़ेगा कि एम्प्लॉय वेलबींग, उनका मेंटल स्टेट, ये एक प्रॉब्लम है, ये एक रियलिटी है, ये एक प्रॉब्लम है। सेकंड, उनको ट्रेन करना पड़ेगा, जो भी मैनेजर्स हैं या सीईओज हैं या सीएफओ है या सीटीओज हैं, उनको एक ट्रेनिंग देना पड़ेगा ताकि वो जो workenvironment बनाते हैं वो एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव workenvironment रहे, जहाँ पे हर एक एम्प्लॉय को, चाहे वो छोटा से छोटा बड़ा से बड़ा एम्प्लॉय हो, सबको अप्रिसिएशन मिले, अप्रिशिएट किया जाए, चाहे वो कुछ भी काम कर रहे हैं। थर्ड पॉइंट जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट मुझे लगता है, that is एक ग्रीवेंसेस सिस्टम बनाना चाहिए, जहाँ पे कोई भी जाके एनोनिमसली अपना कंप्लेन दे पाए और किसी को पता नहीं चले ये कंप्लेन किसने किया है, नहीं तो आपको पता ही हो वो, वो एम्प्लॉय का जॉब चला जाएगा। और जो ग्रीवेंसेस आ रहे हैं, जिसके अगेंस्ट भी आ रहे हैं, डजेंट मैटर वो हायरार्की में कहाँ बैठा है, कितना बड़ा ऑफिसर है या कोई भी है, ये जो कंप्लेंट्स आ रहे हैं उसके अगेंस्ट वो मैनेजमेंट इन्वेस्टिगेट करे और इसका कोई सोल्यूशन निकाले। और फोर्थ है जो पहले भी था, that is employ union. अभी भी बहुत सारे गवर्नमेंट बैंक्स पे एम्प्लॉय यूनियन है, पर मुझे नहीं लगता इंडियन प्राइवेट जो कंपनीज है कॉरपोरेट्स में कोई भी कंपनी में एम्प्लॉय यूनियन है।
पर अब यहाँ पे एक डिबेट आता है कि एम्प्लॉय यूनियन के भी बहुत सारे प्रोज एंड कॉन्स है। एम्प्लॉय यूनियन का एक डिबेट ये है कि ये कैपिटलिज्म के अगेंस्ट है। मैं कैपिटलिज्म के फॉर में हूँ, पर कुछ चीज़ें उस एम्प्लॉय यूनियन से अपने अडेप्ट कर सकते हैं जिससे बेटरमेंट हो एम्प्लॉयज़ का। तो एक एम्प्लॉय यूनियन पे एक डिटेल्ड वीडियो बन सकता है जो मैं बनाऊंगा बाद में, उसमें अपने इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करेंगे। तो ये था आज का वर्क कल्चर के बारे में वीडियो, इंडियन वर्क कल्चर के बारे में, जिसके बारे में बहुत ही कम लोग बात करते हैं। एम्प्लॉयज़ तो बात ही नहीं करते क्योंकि उनमें बहुत ज़्यादा डर है। तो अगर आप भी इस जो जो टॉपिक्स अपने जो जो पॉइंट्स टच किए उससे रिलेट कर पाते हैं, प्लीज़ कमेंट में बताइए और आपके भी जो व्यूज़ है वो भी बताइए, तो मुझे भी पता चले कि और क्या पॉइंट्स है इसमें और सॉल्यूशंस अगर आपके पास है कुछ और बेटर तो वो भी आप लिखिए। तो उससे क्या होगा, और भी जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं या कोई मैनेजमेंट या कॉर्पोरेट अगर ये देख रहे हैं तो उन्हें भी कुछ आइडियाज़ होगा कि एम्प्लॉयज़ के लिए हम बेटर क्या कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। थैंक यू वीडियो पूरा देखने के लिए, और मुझे आप सपोर्ट कर सकते हैं Patreon डॉट कॉम पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। एंड लाइक शेयर तो कर ही दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए नेक्स्ट वीडियो आने से ही आपके पास, ताकि सबसे पहले पहुंचे, और बेल नोटिफिकेशन उससे ही पहुंचेगा। तो आज चलता हूँ, थैंक यू.